नमस्कार, जोहार kashish news के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपके साथ मैं हूं दीपक शर्मा। हमने आपको हाल ही में ये संभावना व्यक्त की थी कि एनडीए गठबंधन खतरे में है, लेकिन एक और संभावना झारखंड की सियासत में उभरती दिख रही है, उस पर आज हम बात करेंगे और वो है कि क्या आईएनडीआई अलायंस खतरे में है। जी हां, ये संभावना इसलिए उभरकर झारखंड की सियासत में सामने आई है, चर्चा का विषय बन गई है, क्योंकि हाल ही में आपको याद होगा झारखंड कांग्रेस प्रभारी गुलाम अहमद मीर ने रोटेशन पर सीएम की बात की थी। यानी कि उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं को, पार्टी नेताओं को संबोधित करते हुए कहा था कि 20 से अधिक सीटें अगर हम लेकर आते हैं तो कांग्रेस पार्टी का भी सीएम बन सकता है। इसके बाद तुरंत हेमंत सोरेन से उनकी मुलाकात हुई थी। कहा यह जा रहा है कि गुलाम अहमद मीर के इस बयान को लेकर जेएमएम नेताओं में नाराजगी थी। हेमंत सोरेन ने उन्हें तलब किया था, जिसके कारण वो हेमंत सोरेन से मुलाकात करने गए थे, लेकिन बंद कमरे में क्या बात हुई ये स्थिति स्पष्ट नहीं हो पाई है, पर चर्चा का बाजार गर्म है। हमारे साथ हमारे सहयोगी आशुतोष मिश्रा जुड़े हुए हैं, इनसे हम जानते हैं कि झारखंड की सियासत में बीजेपी गठबंधन खतरे में है, इस संभावना पर तो हमने अपने दर्शकों को जानकारी साझा की। आईएनडीआई अलायंस में भी खतरा हो सकता है, जबकि झारखंड में गठबंधन की सरकार समय अवधि पूरी कर ले, ये अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि है। इस उपलब्धि के बाद भी ये चर्चा क्यों है?
चर्चा के अपने इंट्रो में ही क्लियर कर दिया कि चर्चा तब शुरू हुई जब गुलाम मोहम्मद मीर का एक बयान आया, बीस सीट नहीं पच्चीस से तीस सीटें जिताने की बात कर रहे थे अपने कार्यकर्ताओं के बीच में, और कहा था अगर आप लोग जिताते हैं तो फिर हम लोग रोटेशन पॉलिसी के तहत हमारा भी सीएम हो सकता है, यानी कांग्रेस का भी सीएम हो सकता है। खैर उसके बाद जेएमएम की तरफ से कड़ी प्रतिक्रिया दी गई और उसके बाद से अब डैमेज कंट्रोल की कोशिश हो रही है, यानी कि उस बयान के बाद जो विवाद उत्पन्न हुआ था या फिर जो रिलेशन में, रिश्ते में जो खटास आई थी, उसको फिर से मिठास में तब्दील करने की कोशिश चल रही है। हालांकि अब तक ये कोशिश मतलब कामयाब होती नज़र नहीं आ रही है। खबर तो ये तक आ रही है कि जेएमएम मतलब इनका दावा तो कुछ और था, यानी कि 25 से 30 सीटें जीतने का मतलब है कि ज़्यादा से ज़्यादा सीट चाहिए इनको, यानी 40-45 तो कम से कम चाहिए ही। जबकि पिछली बार की बात करें तो इनको 31 सीट दी गई थी, जिसमें 16 पर इन्होंने जीत दर्ज की थी कांग्रेस के लोगों ने। तो इस बार और ज़्यादा सीट की अपेक्षा थी, तो वो अपेक्षा बिल्कुल नहीं पूरी होने वाली है, ये तय हो गया है। रही बात कि इस बयान के बाद 31 सीट जो मिली हुई थी उस पर भी खतरा मंडराने लगा है कि शायद उतनी सीटें भी इस बार जेएमएम कांग्रेस को न दे, चूँकि कांग्रेस का जो स्टेटमेंट आ रहा है और जो मंशा है वो शायद ठीक नहीं लग रही है जेएमएम के लोगों को या फिर हेमंत सोरेन को, जो भी है उन लोगों को। तो इसी वजह से कह सकते हैं, हालांकि थोड़ी जल्दबाजी होगी चूँकि बड़े नेताओं से हेमंत सोरेन की लगातार बातचीत होती रहती है, राहुल गांधी और सोनिया गांधी से अच्छी बॉन्डिंग है, बातचीत होती रहती है, तो कहीं ना कहीं बाद में डैमेज कंट्रोल हो सकता है। लेकिन कांग्रेस की ये स्थिति नहीं है कि वो अकेले चुनाव में लड़े। हमने पहले भी चर्चा कर हम लोग कर चुके हैं किस तरीके से 2005 में जब अकेले चुनाव लड़ी तो क्या हालात हुए, फिर 2009 की बात हम करें तो उसमें क्या हालात हुए, 14 में क्या हालात हुए। पहली बार है जब जेएमएम और आरजेडी का गठबंधन हुआ है तो कांग्रेस को 16 सीटें मिली थी। कांग्रेस को ये बात भी नहीं भूलनी चाहिए। और अब गठबंधन रहे तो बेशक इसमें कहीं से भी कोई रत्ती भर भी संदेह नहीं होना चाहिए कि जो टक्कर है वो ज़बरदस्त होने वाली है इस बार। वैसे पीछे का थोड़ा सा बैकग्राउंडर पे हम लोग चलते हैं तो फिर
आशुतोष जी, बैकग्राउंडर पर हम जाएं इससे पहले एक चीज और है, ये कॉन्फिडेंस कहां से आ रहा है इन नेताओं को? एनडीए खेमे के नेता भी एकदम ठोक बजाकर बोल रहे हैं इतनी सीटें हमारी है, सभी गठबंधन के सहयोगी। इधर आईएनडीआई अलायंस के सहयोगी भी ठोक बजाकर बोल रहे हैं कि इतनी सीटें हम जीतेंगे। गुलाम अहमद मीर तो उसके आधार पर सीएम कांग्रेस का हो इसकी संभावना भी व्यक्त कर चुके हैं। ये कॉन्फिडेंस कहां से आ रहा है?
देखिए, कॉन्फिडेंस जो पिछली बार जो वोट परसेंटेज आया था या जिन लोगों ने जिस दल को जितने वोट मिले थे, जितनी सीट मिले थी, उस आधार पर आकलन होता है। लोकसभा चुनाव में किसको कितने वोट मिले वो सब पैमाना होता है। उसी आधार पर सब ताल ठोक रहे हैं, खम ठोक रहे हैं कि इस बार तो उनकी फतह निश्चित है। अब क्यों ठोक रहे हैं, आंकड़े के साथ हम फैक्ट बताना चाहते हैं कि 2019 में क्या हुआ था और 2024 के लोकसभा चुनाव में क्या हुआ था। जो 2024 के झारखंड विधानसभा चुनाव में लगता है दोनों गठबंधन को कि यही चीज़ें रिपीट होगी। तो देखिए, 2019 में इक्यासी सीटों पर झारखंड की जो स्ट्रेंथ है उसमें से 43 सीट पर झामुमो चुनाव लड़ा था। झामुमो कांग्रेस और आरजेडी का गठबंधन हुआ था। तो झामुमो को जो वोट मिले थे वो मिला था कुल अट्ठाईस लाख सत्रह हज़ार चार सौ बयालीस और परसेंटेज वाइज देखा जाए तो अट्ठारह दशमलव बहत्तर फीसदी निकलता है। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि एक दशमलव इकहत्तर फीसदी की गिरावट आती है, यानी कि
वोट संख्या कम गई है वोटों की।
बिल्कुल कम है। हालांकि सीट जो है वो गेन करता है झामुमो 11 सीट, कुल सीट मिलती है 30, यानी 43 में से 30 सीट जीतती है झामुमो जीतता है और 11 सीटों का इजाफा होता है। यानी पिछली बार 19 सीटें ही झामुमो जीता था, यानी 2014 की बात करें तो। उसी तरीके से कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस को 31 सीट मिली थी, 16 पर जीत दर्ज की थी।
तीन दशमलव बयालीस फीसदी वोट प्रतिशत में कांग्रेस का इजाफा हुआ था। ये गठबंधन की बात कर रहे हैं, उस समय यूपीए हुआ करता था तब चुनाव लड़ा गया था, तो तीन दशमलव बयालीस फीसदी लोगों ने ज़्यादा 2014 के मुकाबले अपना वोट दिया, समर्थन किया कांग्रेस के प्रत्याशियों को। कुल वोट परसेंटेज जो आए थे वो तेरह दशमलव अट्ठासी फीसदी है, जबकि कुल वोट की बात करें तो वो है बीस लाख अट्ठासी हज़ार आठ सौ तिरसठ। और 2014 में एक सीट थी और इस बार 16 सीटें हुई, दो हज़ार उसमें 2014 में छः सीट थी, तो इस बार 10 सीटों का इजाफा कांग्रेस के को हुआ है,
लेकिन वोट परसेंट सिर्फ तीन परसेंट के आसपास ही बढ़ा है, जबकि जेएमएम का नुकसान हुआ है, वोट संख्या उसकी कम हुई है पर सीटें बढ़ गई है,
साढ़े तीन फीसदी। बिल्कुल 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 हाँ, यही होता है, मतलब गठबंधन में रहने के फायदे और गठबंधन में नहीं रहने के नुकसान भी हम बताते हैं, जो एनडीए अलायंस को हुआ था पिछली।
वोट ट्रांसफर करने में सफल रहे थे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। वैसे ही राष्ट्रीय जनता दल की बात करें तो सात सीटें दी गई थी उनको, सात सीट में से एक सीट सत्यानंद भोक्ता जीतने में कामयाब रहे थे और वो प्लस ही हुआ था, चूंकि 2014 में खाता भी नहीं खुला था। लेकिन वोट परसेंटेज में आरजेडी की गिरावट आई है, जीरो दशमलव अड़तीस फीसदी के आसपास वोट शेयर कम हुआ है। दो दशमलव पचहत्तर फीसदी लोगों ने पसंद किया यानी वोट दिया है। और कुल वोट की बात करें तो चार लाख तेरह हजार एक सौ सड़सठ वोट आरजेडी के कैंडिडेट को दो हज़ार
कुल सात कैंडिडेट्स को चार लाख के आसपास वोट मिले, एक जीत पाए,
बिल्कुल 2019 की बात कर रहे हैं। अब तीनों दल चूंकि यूपीए में थे और इन्हीं की सरकार चल रही है, तो तीनों को जोड़ दिया जाए तो कुल वोट परसेंटेज होते हैं पैंतीस दशमलव पैंतीस फीसदी, यानी करीब साढ़े पैंतीस फीसदी। और टोटल गठबंधन में इजाफा होता है एक दशमलव तैंतीस प्रतिशत और सीटें मिलती है सैंतालीस, यानी 2014 के मुकाबले में 22 सीट ज़्यादा हाँ यूपीए को मिलता है।
करीब करीब डबल,
नतीजा सरकार बनती है 2019 में हेमंत सोरेन के नेतृत्व में। अब कुल वोट की बात करें तो तिरपन लाख उन्नीस हजार चार सौ बहत्तर वोट यूपीए को मिलता है, नहीं जिस गठबंधन की सरकार चल रही होती है उसको। अब देखिए ये जो आंकड़ा है, यानी कि कुल वोट जो पड़े थे झारखंड में पिछली बार, वो एक करोड़ पचास लाख अड़तालीस हजार नौ सौ आठ वोट पड़े थे, उसमें से इतना वोट इनको आया है, नहीं कितना वोट आया है तो हाँ तिरपन लाख उन्नीस हजार चार सौ बहत्तर।
पैंतीस फीसदी के आसपास।
अब बात कर लेते हैं बीजेपी को, तो बीजेपी को कितना क्या मिला था, तो बीजेपी को जो सीटें मिली थी पिछली बार वो 25 सीटें मिली थी, यानी 12 सीटों का नुकसान हुआ था 2014 के मुकाबले में। लेकिन वोट शेयर में इजाफा हुआ था, दो दशमलव ग्यारह फीसदी लोगों ने ज़्यादा वोट किया था, यानी 2014 के मुकाबले मुकाबले 2019 में ज़्यादा लोगों ने बीजेपी को वोट दिया। और परसेंटेज वाइज निकाला जाए तो तैंतीस दशमलव सैंतीस फीसदी लोगों ने पसंद किया, बीजेपी के उम्मीदवारों को वोट किया। यानी कि पिछली बार इकतीस फीसदी के आसपास था, इस बार तैंतीस दशमलव सैंतीस फीसदी। और कुल
ये हार का गम बीजेपी यही कहकर दूर कर रही थी कि हमारे वोटर्स बढ़े हैं, भले ही सीट कम गई हो।
बिल्कुल, हम उस पर भी आगे बात करेंगे हम लोग। तो कुल वोट की बात करें तो पचास लाख बाईस हजार तीन सौ चौहत्तर वोट अकेले बीजेपी को आया है 2019 में, जबकि जिसकी सरकार चल रही है तीन दलों को, उन तीनों दलों को तिरपन लाख उन्नीस हजार चार सौ बहत्तर वोट आया है।
तिरपन लाख, सिर्फ तीन लाख के आसपास वोट ज्यादा मिले हैं और सीट डबल हो गए।
बिल्कुल उसी तरीके से अब जो जेवीएम उस समय हुआ करता था, बाबूलाल मरांडी की पार्टी, उसको कितना वोट आया था, कितनी सीट मिली थी वो भी बताते हैं।
बाबूलाल मरांडी
जेवीएम जो बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में पार्टी बनी थी, आठ लाख बीस हजार सात सौ संतावन वोट जेवीएम को मिला था, यानी करीब साढ़े पाँच फीसदी, यानी पाँच दशमलव पैंतालीस प्रतिशत लोगों ने वोट किया था। 2014 के मुकाबले में चार दशमलव चौवन फीसदी लोगों ने कम वोट किया, यानी गिरावट आई है बाबूलाल मरांडी के प्रत्याशियों को, को वोट देने में। तीन सीटें जीतने में जेवीएम कामयाब रहा। 2014 में आठ सीटें जेवीएम ने जीता था, तो पाँच सीटों का नुकसान हुआ और भारतीय जनता पार्टी को बारह सीटों का नुकसान हुआ 2019 में। अब जो आजसू है, सहयोगी है, जिसको साथ लेकर चलने की बात हो रही है, क्यों साथ लेकर चलने की बात हो रही है वो भी हम बताना चाहेंगे। देखिए, आजसू को पिछली बार वोट टोटल मिला था बारह लाख उन्नीस हजार पाँच सौ पैंतीस, आठ दशमलव दस प्रतिशत वोट मिला था। चार दशमलव बयालीस फीसदी का वोट शेयर में उछाल अचानक आया था आजसू का, जब अलग चुनाव लड़ा था। मतलब अभी तक जितने भी दल हैं इतना परसेंटेज इजाफा नहीं हुआ था किसी में जितना आजसू को हुआ है।
आजसू को
लेकिन सीटें कितनी जीती आजसू ने? दो सीट। पिछली बार 2014 में पांच सीट जीती थी, यानी तीन सीटों का नुकसान हुआ था। क्यों नुकसान हुआ था? चूंकि अलग-अलग चुनाव लड़ रहे थे ये लोग, यानी कि एनडीए नहीं बन पाया था। अब रही बात इसकी बात करते हैं तो जो वाम दल हैं उसको कितना वोट आया था, तो वाम दल को एक लाख बहत्तर हजार चार सौ पचहत्तर वोट आया था। एक दशमलव पंद्रह फीसदी लोगों ने वोट मतदान किया था वाम दल के पक्ष में। जीरो दशमलव सैंतीस प्रतिशत गिरावट आई थी वोट में। एक सीट जीतने में वाम दल के नेता कामयाब रहे थे, पिछली बार एक सीट भी नहीं थी। एनसीपी जो हुसैनाबाद के जो विधायक है कमलेश सिंह, वो 2014 में भी जीतते हैं और 2019 में भी जीतते हैं, तो एक सीट यानी रिटेन करने में कामयाब रहते हैं। लेकिन जो वोट मिलता है एनसीपी को वो तिरसठ हज़ार तीन सौ बीस, यानी कि जीरो दशमलव बयालीस प्रतिशत। उसी तरीके से जो ओवैसी की पार्टी है उसने भी किस्मत आजमाई थी, वहाँ पर कई उम्मीदवार दिए थे, अच्छा खासा वोट ओवैसी की पार्टी ने भी लाया है, एक लाख तिहत्तर हज़ार नौ सौ अस्सी वोट, एक दशमलव सोलह फीसदी लोगों ने ओवैसी को वोट किया है। तो इस तरीके से देखा जाए तो निर्दलीय को जो 2019 में जो वोट मिला था वो नौ लाख पचासी हज़ार चार सौ अड़तीस वोट यानी छः दशमलव पचपन फीसदी वोट निर्दलीय को मिला था। निर्दलीय झारखंड में बड़े फैक्टर हमेशा साबित होते रहे हैं। मधु कोड़ा निर्दलीय थे जो सीएम तक बने, लेकिन निर्दलीय में चौदह जीरो दशमलव चौदह प्रतिशत की गिरावट भी आई थी। पिछली पिछली बार के मुकाबले में दो सीट इस बार जीते थे, यानी पिछली बार 2014 में एक भी सीट नहीं थी, तो दो सीट प्लस हुआ निर्दलीय के खाते में। नोटा को भी वोट पड़ा था उस समय दो लाख पाँच हज़ार पचास वोट नोटा को भी, यानी किसी भी उम्मीदवार से जो लोग पसंद नहीं थे उन्होंने नोटा का बटन दबाया था, तो एक दशमलव छत्तीस फीसदी नोटा के लिए भी वोटिंग हुई थी। तो अब देखिए इसको जोड़ दिया जाए तो इसीलिए सब खुश हो रहे हैं या जो आंकड़े निकालते हैं, तो 2019 में अगर ये सारे लोग को वोट जोड़ दिया जाता है, जो अब लगता है कि जेडीयू प्लस हो रहा है, आजसू प्लस हो रहा है और चिराग पासवान और हम भी हैं, हालांकि अभी तक उनकी क्लियरिटी नहीं आई है, तो 50 लाख अकेले बीजेपी को है वोट, 8 लाख से ज़्यादा वोट है बाबूलाल मरांडी को और 12 लाख वोट है आजसू को। बारह आठ बीस और पचास सत्तर, यानी कि इकहत्तर लाख वोट अगर ये तीनों साथ लड़ते पिछली बार तो शायद इतने वोट आते।
आराम से सरकार बनती।
और यही लगता है इस बार कि अब चूंकि तीनों आ गए हैं साथ में, बाबूलाल मरांडी अपनी पार्टी का विलय कर चुके हैं, आजसू से गठबंधन का हिमंत बिस्वा सरमा कह चुके हैं, हालांकि सीट पर कुछ पेच फंसा हुआ एक दो सीट पर, ये लोग भी हैं। इसके अलावा चंपई सोरेन भी आ गए हैं, हुसैनाबाद की जो सीट थी वो बीजेपी के तहत अब बीजेपी में शामिल हो रहे हैं। तो ये तमाम समीकरण जो है सो लगता है बीजेपी को कि ये सारे वोट परसेंटेज अगर जुड़ जाएं, वोटर जुड़ जाएं तो आराम से हमारी सरकार बन जाएगी। लोकसभा चुनाव में भी जो इक्यासी सीट थी उसमें से पचास से ज़्यादा सीटों पर बढ़त मिली थी, यानी विधानसभा वार देखा जाए तो बीजेपी को बढ़त मिली थी। सबसे बड़ी बात जो सरकार के खिलाफ जाती है एंटी इनकम्बेंसी, इसको भी बीजेपी चाह रही है कि जो हेमंत सोरेन ने वादे किए थे वो शायद फुलफिल नहीं हो पाया है, तो उसका भी फायदा हमको मिलेगा। तो ये इनको लगता है। और इधर ये लगता है कि हमने बहुत अच्छा काम किया है, जो यूपीए के लोग हैं, हमने बहुत अच्छा काम किया है, मैया सम्मान योजना से लेकर के कई योजनाएं चल रही है, अबुआ आवास योजना, जिसका फायदा हमको मिलेगा। और पिछली बार से ज़्यादा जो जेल यात्रा जो हुई है आरोप लगता है कि बीजेपी ने साजिश के तहत फंसा करके भिजवाया है, तो वो जो सहानुभूति की लहर है वो एक फैक्टर है। मैया सम्मान योजना बड़ा फैक्टर है। इसके अलावा जो कल्पना सोरेन जो अचानक सुर्खियों में आई हैं उस जेल प्रकरण के बाद, वो सबसे ज़्यादा एडवांटेज जेएमएम को लगता है कि उसका मिलने जा रहा है, चूँकि वो ज़्यादा अच्छे से लोगों के बीच में, खास तौर पर महिलाओं के बीच में कनेक्ट कर पा रही हैं, तो महिलाओं का एक मुश्त वोट उनको मिलेगा कल्पना सोरेन के नाम पर। तो ये सारी चीज़ें हैं जो जेएमएम के नेतृत्व में जो गठबंधन है उसको लगता है कि हम सत्ता के तक पहुंच पाएंगे और बीजेपी को इस लिहाज से लगता है। हालांकि ये ज़रूरी नहीं होता है कि अगर जो अलग-अलग वोट चुनाव में लड़े हैं और वो साथ लड़ जाएं तो सारे वोट एक साथ ही मिल जाएं। ऐसा होता तो फिर परिणाम कई राज्यों में बदल भी जाते, कई जगह बदल जाते।
ये मैथ का सिंपल फॉर्मूला सियासत में नहीं चलता है,
बिल्कुल नहीं चलता है। और बहुत मुमकिन है कि जो, चूँकि देखिए इसमें से गठबंधन जब होता है तो बहुत सारे लोगों को जो अपेक्षा होती है कि उस पार्टी से हमको टिकट मिल सकता है, उनको टिकट से वंचित रहना पड़ता है और वैसे लोग बागी ताल ठोकते हैं। तो बागी जब ताल ठोकेंगे तो जहां है वहीं से वोट लाएंगे वो, और फिर अपना कुछ जनाधार होता है तो वहां लाते हो, तो ये भी बड़ा फैक्टर होता है। इसीलिए जनता के आगे कोई गणित, कोई समीकरण नहीं चलता है, बस मूड स्विंग जिधर हुआ, जो जनता को ठीक लगे वही करते हैं, उसी आधार पर वोट करते हैं। कैंडिडेट के आधार पर वोट होता है, पार्टी के आधार पर वोटिंग होती है, विचारधारा के आधार पर वोटिंग होती है। तो इस तरीके से जो आंकड़े हैं वो दोनों दल को खुश करने के लिए कहा जा सकता है कि है, लेकिन धरातल पर क्या उतरता है वो 2024 का जो चुनाव परिणाम आएगा, अभी तक तो घोषणा नहीं हुई चुनाव की तारीखों का कि, लेकिन जब परिणाम आएगा तभी पता चलेगा।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आशुतोष जी, इन सियासी समीकरण के बीच वोटों की संख्या के आधार पर झारखंड की राजनीति की संभावना पर बात करने के लिए। एक बहुत ही लोकप्रिय पुस्तक हुई है don't count your chicken before they hatch, यानी कि अगर आप आंकड़ों को गिनकर भविष्य की संभावना को लेकर निश्चिंत हो जाते हैं तो ये सियासत में हार की संभावना बढ़ा देती है। निश्चिंत होने वाली बात नहीं है। एनडीए खेमा एक एक वोट गिनकर इक्यावन सीटों से अधिक पर जीत की सिर्फ बीजेपी दावेदारी कर रहा है। आजसू उसी आधार पर अपनी संख्या दिखा रहा है। अलग अलग सहयोगी दल जेडीयू उसी आधार पर सीटों की मांग कर रहे हैं। तो आईएनडीआई अलायंस यानी कि यूपीए खेमे में भी जेएमएम, कांग्रेस और आरजेडी की अपनी अपनी दावेदारी है जीत को लेकर भी और सीटों के संभावना को लेकर भी। देखते हैं कि सीटों के तालमेल पर क्या बातचीत बनती है। आपको क्या लगता है? कमेंट सेक्शन में ये जरूर राय साझा करें कि किस दल के हिस्से कितनी सीटें जा सकती है, ये बताएं, और किसकी सरकार बनने की संभावना आप देख रहे हैं। क्या जेएमएम सत्ता में सहयोगियों के साथ बने रहने में कामयाब होगा? कमेंट सेक्शन में हाँ या ना जरूर बताएं, या फिर सत्ता परिवर्तन की संभावना आप देख रहे हैं।
इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट्स का हमें इंतजार रहेगा और झारखंड से जुड़ी, बिहार से जुड़ी देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकॉन भी दबा दें। बहुत-बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए। नमस्कार, जोहार।